अस्सलाम वालेकुम and welcome to channel Dastarkhwan ki Dawat. ये देखिए, आज हम बनाने जा रहे हैं super moist and eggless mango cake. ये बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस बनता है और इसमें मैंने बहुत ही सिंपल इंग्रेडिएंट्स का इस्तेमाल किया है। इसका सबसे पहले हमने बेस तैयार कर लिया था। जब इसका बेस बन गया था तो हमने इसका ग्लेज़ बना लिया था और ग्लेज़ बनने के बाद इसकी आइसिंग कर ली थी। बहुत ही मज़ेदार सी आइसिंग हुई थी इसकी व्हिप क्रीम के साथ, मैंगो ग्लेज़ और मैंगो के पीसेस के साथ। देखने से ही आपको पता चल रहा होगा कितना मॉइस्ट ये केक बना है। तो इस रेसिपी को जानने के लिए आप इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए और अगर आपको रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Mango cake बनाने के लिए हमने चार मैंगोज़ का पल्प निकाल लिया था, उसे क्यूब्स में इस तरह से कट करके रख लिया है। यहाँ पर एक कप मैंने Mango juice लिया है। Mango juice की रेसिपी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, आप इसके जगह पे शुगर सिरप का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। यहाँ पर हाफ टी स्पून हमने बेकिंग सोडा लिया है, एक टीस्पून बेकिंग पाउडर लिया है, आधा कप दही लिया है रूम टेम्परेचर पर। यहाँ पर थ्री फोर्थ कप हमने ग्रैनुलेटेड शुगर लिया है, डेढ़ कप मैदा लिया है। यहाँ पर हमने चार मैंगोज़ को पील कर लिया था, उसका पल्प निकाल के इसकी प्यूरी बना के यहाँ पे रख दिया है। इसका हम ग्लेज़ में इस्तेमाल करेंगे बाद में। यहाँ पर मैंने आधा कप सनफ्लावर ऑयल लिया है, आप किसी भी तरह का ऑयल ले सकते हैं जिसके अंदर की स्ट्रॉन्ग फ्लेवर ना हो। और यहाँ पर मैंने आधा कप मिल्क लिया है। सबसे पहले जो शुगर है ये ग्रैनुलेटेड शुगर है, इसको पीस के हम पाउडर शुगर बना लेते हैं। ये देखिए, शुगर को हमने ग्राइंडर जार में पीस के एक बड़े से बाउल में डाल दिया है। अब इसमें हम ऐड कर देंगे आधा कप ऑयल। ऑयल डालने के बाद हमें बिना हैंड मिक्सर को ऑन किए एक बार इसे अच्छी तरह से मिला लेना है, जिससे कि शुगर उड़ेगा नहीं। और फिर हमें मिक्सर को ऑन करना है इसे मिलाने के बाद, और इसे दो से तीन minute medium to high speed के ऊपर व्हिप कर लेना है। शुगर और ऑयल को हमने व्हिप कर लिया है। अब इसमें हम ऐड करेंगे आधा कप दही और इसे भी हम मीडियम स्पीड पे दो मिनट के लिए व्हिप कर लेते हैं। अब चार टेबलस्पून मैंगो प्यूरी को मैंने इधर पे अलग निकाल के रख दिया है। इसे भी हम केक के बैटर में डाल देते हैं और इसे हैंड मिक्सर की मदद से एक से दो मिनट के लिए मीडियम स्पीड पे व्हिप कर लेते हैं। मैंगो प्यूरी को भी डाल के हमने इसमें अच्छी तरह से व्हिप कर लिया है। ये देखिए, अब हमारा वेट इंग्रेडिएंट्स रेडी हो गया है। अब इसमें हम ड्राई इंग्रेडिएंट्स को ऐड करेंगे। ड्राई इंग्रेडिएंट्स के लिए मैंने यहाँ पर एक परात रख दिया, उसके ऊपर एक छन्नी रख दी है। उसके अंदर सबसे पहले हम मैदा डाल देंगे जो हमने डेढ़ कप लिया था। उसके बाद हम इसमें बेकिंग पाउडर और बेकिंग सोडा डाल देंगे। अब इसे अच्छी तरह से छान लेंगे। ये देखिए, हमने ड्राई इंग्रेडिएंट्स को छान के यहाँ पर रख दिया है। यहाँ पर मैंने एक केक टिन को अलाइन कर दिया है बटर पेपर से और यहाँ पर मैंने आधा कप मिल्क लिया है, जिससे कि हम बैटर की कंसिस्टेंसी को एडजस्ट करेंगे। अब ये जो वेट इंग्रेडिएंट्स है उसमें हम आधा ड्राई इंग्रेडिएंट डाल देंगे, आधा हम बाद में डालेंगे। ये देखिए, आधा ड्राई इंग्रेडिएंट्स मैंने इसमें डाल दिया है। अब इसे एक विस्क की मदद से अच्छी तरह से इसे मिला लेंगे। आप चाहें तो पूरा बैटर ही विस्क की मदद से बना सकते हैं, इसमें हैंड मिक्सर का इस्तेमाल करना कंपलसरी नहीं है।
ऐसे ही बहुत ही सॉफ्ट बन जाएगा आपका बैटर विस्क के साथ भी। अब ये जो बाकी का ड्राई इंग्रेडिएंट्स है वो भी हम वेट इंग्रेडिएंट्स में डाल देंगे। अब इसे हम एक विस्क की मदद से मिला लेंगे, अच्छी तरह से स्मूथ कर लेंगे इसे, मैदा नज़र नहीं आना चाहिए इसमें जब तक हम इसे मिलाएंगे। ये देखिए दो तीन मिनट विस्क से मिलाने के बाद अच्छा स्मूथ हो गया ये बैटर। अब इसको हम इसकी कंसिस्टेंसी को एडजस्ट करेंगे मिल्क मिलाकर। बैटर में हमें उतना ही मिल्क मिलाना है जिससे कि ये बैटर रिबन जैसी फ्लोइंग कंसिस्टेंसी का हो जाए। ये देखिए सारा हाफ कप मिल्क जो हमने लिया था वो इसमें लग गया है सारा इस बैटर को कंसिस्टेंसी को एडजस्ट करने के लिए। अब हम इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे। ये देखिए बैटर हमारा रेडी हो गया है। किस तरह से रिबन जैसी फ्लोइंग कंसिस्टेंसी हो गई है इसकी, आप देख सकते हैं। इसी तरह का बैटर होना चाहिए। बैटर को हम अब एक अलाइन किए हुए केक टिन में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। ये देख सकते हैं आप किस तरह की रिबन जैसी फ्लोइंग कंसिस्टेंसी है इस बैटर की। इसी तरह की कंसिस्टेंसी होना चाहिए, बिल्कुल भी रिबन जैसी स्मूथ फ्लोइंग कंसिस्टेंसी का होना चाहिए। और इसका कलर देख सकते हैं आप, बिल्कुल भी येलो कलर आया है इसका, जबकि इसमें मैंने कुछ कलर ऐड नहीं किया है। ये जो कलर है वो रियल Alphonso Mangoes का कलर है। ये देखिए सारा केक बैटर मैंने इस केक टिन में ट्रांसफ़र कर लिया है और इसे एक दो बार अच्छी तरह से टैप कर लिया था। अब इसे बेक कर लेते हैं। ये देखिए हमने ओटीजी को 15 से 20 मिनट पहले ही प्रीहीट कर लिया था 180 डिग्रीज़ पे कन्वेंशन मोड पे। ओटीजी हमारा अच्छी तरह से प्रीहीट हो गया है। अब इसके अंदर हम केक बैटर जो केक टिन है वो रख देंगे। अच्छी तरह से इसे बेक कर लेंगे 40 टू 45 मिनट्स तक 180 डिग्रीज़ पर ही। जब तक हमारा केक बेक हो रहा है हम यहाँ पर मैंगो ग्लेज़ की तैयारी कर लेते हैं। मैंगो ग्लेज़ के लिए जैसा कि मैंने आपको बताया था, यहाँ पर मैंने चार मैंगोज़ को पल्प निकाल के उसकी प्यूरी बना ली थी और यहाँ पर मैंने चार टेबलस्पून शुगर ले लिया है। अब यहाँ पर गैस पे मैंने एक कढ़ाई रख दी है। कढ़ाई को मीडियम फ्लेम पे रख दिया है मैंने। अब इसके अंदर हम डाल देंगे जो हमने मैंगो का प्यूरी लिया था वो सारी प्यूरी इसमें डाल देंगे। उसके साथ ही हम डाल देंगे चार टेबलस्पून शुगर और इसे हम कंटिन्यूसली स्टर करते हुए तीन से चार मिनट ही पकाएंगे, बस ज़्यादा नहीं पकाना है। बस शुगर डिज़ोल्व हो जाए उतना ही हम पकाएंगे। ये देखिए मैंगो ग्लेज हमारा रेडी है। तीन से चार मिनट हो चुके हैं इसे मीडियम फ्लेम पे पकते हुए और आप देख सकते हैं किस तरह से इसके अंदर शाइन आ गई है और इसके अंदर जो शुगर था वो भी अच्छी तरह से डिज़ोल्व हो गया है। बस हम गैस के फ्लेम को अब बंद कर देंगे और इसे रूम टेम्परेचर पर ठंडा कर लेंगे। अब बड़े से बाउल में मैंने दो कप चिल्ड व्हिपिंग क्रीम लिया है और इसे हम हैंड मिक्सर की मदद से अच्छी तरह से व्हिप कर लेंगे स्टिफ पिक्स आने तक। ये देखिए व्हिप क्रीम हमारी व्हिप हो चुकी है, अच्छी तरह से स्टिफ पिक्स आ गए हैं इसमें। ये देखिए अब हम इसे और व्हिप नहीं करेंगे। ओवर व्हिप करने से व्हिप क्रीम ड्राई हो जाती है, कभी भी हमें ओवर व्हिप नहीं करना है व्हिप क्रीम को।
जब तक हमने मैंगो ग्लेज़ और व्हिपिंग क्रीम की तैयारी की 40 टू 45 मिनट्स हो गए थे और यहाँ पर हमारा केक भी रेडी हो गया था। ये देखिए, केक का स्पॉन्ज बन के तैयार है, बहुत ही सॉफ्ट बना है ये। केक को हम कम्प्लीटली रूम टेम्परेचर पे ठंडा होने देंगे, उसके बाद हम इसे डिमोल्ड करेंगे। ये देखिए, केक को हमने डिमोल्ड कर लिया है, उसका जो बटर पेपर था वो निकाल दिया है। केक अच्छी तरह से ठंडा हो गया था और ये जो अभी दिख रहा है ये बैक साइड है केक का, इसे मैंने पलट के फ्लैट वाले साइड से रख दिया है। और कितना स्पॉन्जी और सॉफ्ट ये केक बना है, बिल्कुल भी स्पॉन्ज लग रहा है ये, बट ये रियल केक है हमारा, स्पॉन्ज नहीं है। केक को अब हम लेयर्स में डिवाइड कर लेते हैं। इसका मैं दो ही लेयर कर रही हूँ। जैसा कि आप देख सकते हैं, केक को मैंने दो लेयर में डिवाइड किया है और ये बिल्कुल भी इवन कट हुआ है, अच्छी तरह से फ्लैट कट हुआ है। अब हम इसकी आइसिंग कर लेते हैं। केक के आइसिंग के लिए हमें सबसे पहले इसका फर्स्ट लेयर लेना है और फर्स्ट लेयर के ऊपर हमने जो जूस प्रिपेयर किया है उसे डाल देना है। उसके पूरे सरफेस पे हम जूस डाल देंगे और उसे थोड़ा सा मॉइस्ट बना लेंगे। अगर आप जूस ना डालना चाहें तो इसकी जगह पे आप शुगर सिरप का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। Mango juice डालने के बाद हम इसके ऊपर स्प्रेड कर देंगे व्हिपिंग क्रीम को पूरे सरफेस के ऊपर। एक थिक लेयर बना लेंगे हम व्हिपिंग क्रीम की। व्हिपिंग क्रीम से कोट करने के बाद हम इसके ऊपर डाल देंगे मैंगो ग्लेज। मैंगो ग्लेज को भी हमें अच्छी तरह से पूरे सरफेस के ऊपर स्प्रेड कर लेना है। मैंगो ग्लेज को स्प्रेड करने के बाद हम इसके ऊपर मैंगो के जो पीसेस हमने काट के रखे थे क्यूब्स की तरह, उसे हम डाल देंगे और इसे डालते ही हम थोड़ा सा इसे प्रेस कर लेंगे जिससे कि ये सेट हो जाएगा बेस के अंदर फर्स्ट वाले लेयर में। और ऊपर का जो हम बेस लगाएंगे वो फटेगा नहीं थोड़ा सा प्रेस करने की वजह से। और अभी ये केक की आइसिंग साइड से आपको अनइवन लग रही है केक का शेप, इसे हम बाद में लेवल अप करते हुए स्मूथ करेंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं फर्स्ट वाले बेस की आइसिंग हो चुकी है। अब इसके ऊपर हम सेकंड वाला बेस रख देंगे और इसकी भी आइसिंग उसी तरह से कर लेंगे जिस तरह से हमने फर्स्ट वाले लेयर की आइसिंग की है। जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने केक को अच्छी तरह से लेवल अप कर दिया है। इसके साइड से भी मैंने व्हिपिंग क्रीम लगा लिया था और कुछ एक्स्ट्रा जो व्हिपिंग क्रीम थी उसे निकालते हुए मैंने इसे लेवल अप कर लिया है, स्मूथ कर लिया है। इसे लेवल अप करने के लिए मैंने एक स्पैटुला का इस्तेमाल किया था, टर्न टेबल वगैरह कुछ नहीं इस्तेमाल किया है। अब हम इसकी आइसिंग, इसका जो फ्लावर्स वगैरह बनाना है वो बना लेते हैं। डिज़ाइंस आप किसी भी तरह से कर सकते हैं आपकी मर्ज़ी से, और अगर आप डिज़ाइन ना करना चाहें तो इसे इस तरह से लेवल अप करके भी छोड़ सकते हैं, ऊपर से मैंगो के पीसेस डाल के। ऊपर से हमने फ्लावर्स बना लिए हैं। अब इसके हम थोड़ा से बॉर्डर्स भी कर लेते हैं। केक के ऊपर हमने फ्लावर्स और उसके बॉर्डर्स बना लिए हैं। ये ऐसे भी वाइट केक बहुत ब्यूटीफुल लग रहा है। अब ये जो केक के बीच में खाली जगह दिख रही है उसके ऊपर हम मैंगो का ग्लेज जो हमने तैयार किया था वो डाल देंगे और इसे स्प्रेड कर लेंगे, जिससे कि वाइट एंड येलो का कॉम्बिनेशन और भी ज़्यादा ब्यूटीफुल दिखेगा। मैंगो ग्लेज को हमने बीच में डाल के स्प्रेड कर दिया है। अब जहाँ पर हमने मैंगो ग्लेज डाला है उसी के ऊपर हम मैंगो के जो कटे हुए पीसेस है वो डाल देंगे। ये देखिए हमारा ब्यूटीफुल सा मैंगो केक रेडी हो गया है। कितना ब्यूटीफुल लग रहा है इसका येलो एंड वाइट कॉम्बिनेशन आप देख सकते हैं। अब हम इसे कट कर लेते हैं।
इसके कट करने के तरीके से ही आपको अंदाज़ा लग गया होगा कि कितना सॉफ्ट और मॉइस्ट बना है ये केक। अब मैं आपको इसे प्लेट करके दिखाती हूँ। ये देखिए, एक बड़ा सा पीस मैंने इस प्लेट में निकाल के रख दिया है आपके लिए। काश मैं आपको इसे ट्रेस करा सकती तो आपको अंदाज़ा लग जाता कि कितना ज़्यादा मज़ेदार ये केक बना है। बिल्कुल भी केक शॉप की तरह बना है। कोई बात नहीं, मैं आपको इसे टेस्ट करके बताती हूँ। जिस तरह से मैं फोक को इंसर्ट कर रही हूँ, आपको अंदाज़ा लग रहा होगा कि कितना ज़्यादा सॉफ्ट और मॉइस्ट बना है ये केक और खाने में भी बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार है। इसके क्रम्स भी बहुत अच्छी तरह से आए हैं और egglesscake होने के बाद भी ये बहुत ही ज़्यादा मॉइस्ट बना है। तो देखा आपने, इस mango cake को बनाना बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। अगर आपके पास ओवन या ओटीजी नहीं है तो आप इसे कढ़ाई या कुकर में भी बना सकते हैं। बट आप इस मैंगो सीज़न में ज़रूर इस mango cake को ट्राई कीजिए, आपको ये केक खा के मज़ा ही आ जाने वाला है। और इस केक को बनाने के लिए मुझे सिर्फ थ्री हंड्रेड रुपीज़ का ख़र्चा आया है। अगर आप इस तरह का केक घर में बनाएंगे तो बहुत ही कम खर्च में बन जाता है। सेम केक अगर आप बाज़ार से लेंगे तो ये एक किलो का ही सिर्फ थाउजेंड के अबाव जाता है। ये तो दो के जी के ऊपर का केक। अगर आपको रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं ऐसी ही और मज़ेदार और एक्साइटिंग रेसिपीज़ के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।